घर में ही पड़े कम सामान से अगर आप कोई बहुत ही अच्छी रेस्टोरेंट स्टाइल रॉयल सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो बेसन अंगारा ज़रूर ट्राई करें। इसकी जो ग्रेवी है बहुत ही अलग तरीके से बनी हुई है और इसके ऊपर जो हम कोयले की बघार देते हैं तो ये बहुत ज़्यादा गज़ब की बनती है, लेकिन इसके इंग्रेडिएंट्स आपको ध्यान से एंड तक देखने पड़ेंगे। थोड़े से हटके हैं जिसकी वजह से ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है, तो ही आपकी सब्ज़ी परफेक्ट बनेगी। इसके लिए आपको लेना होगा एक कप बेसन का, थोड़ा सा धनिया पाउडर, गार्लिक लेना है एक चम्मच, अदरक मैंने यूज़ नहीं की है। इसके बाद डालना है प्याज कटा हुआ, एकदम फाइनली कटा हुआ। इसके बाद थोड़ा सा रेड चिली का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। ये सारी चीज़ें हम इसमें ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो थोड़ा सा धनिया पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। चाट मसाला डालना नहीं भूलें, एक चौथाई चम्मच चाट मसाला डालना है। अब डालना है इसमें गरम मसाला। अब इसमें हम ऐड करेंगे दही। दही दो चम्मच डालना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ऐड करना, इससे ही आपकी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। थोड़ा सा तेल डालें और अब इन सारी चीज़ों की मदद से आपके आटे को गूंदने की कोशिश करें। आपका आटा जितना सूखा हो सके उतना सूखा रखें। अगर आपको पानी की ज़रूरत लगती है तो एक चम्मच डाल के गूंदें। अब इसे ज़रा सा तेल यूज़ करके बेल लें। बहुत जल्दी बेल जाता है, लेकिन आपको ज़रा सा तेल यूज़ करना पड़ेगा। अब इसे हम काट लेंगे स्क्वायर्स में। अगर आप चाहें तो अपने हाथ की मदद से राउंड टिक्कियाँ भी बना सकते हैं, लेकिन स्क्वायर काटेंगे तो ज़्यादा सुंदर लगेंगी। अगर आप चाहें तो ट्रायंगल्स भी बना सकते हैं। मैंने एक रेसिपी में ट्रायंगल्स बनाए थे, बहुत ज़्यादा अच्छे लग रहे थे। अभी मैं इसे स्क्वायर्स ही बनाऊंगी और इसे पिज़्ज़ा कटर की मदद से, अगर आपको नहीं है तो आप नाइफ़ की मदद से भी इसे कट कर सकते हैं। अब ये क्यूब्स निकाल के हमें तेल में फ्राई करने हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि जो क्यूब्स हैं वो मध्यम आंच पर फ्राई करने हैं। सिम पर फ्राई करेंगे तो छूट जाएंगे, तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे। निकाल के बाहर रख देना है। अब हम चलेंगे हमारी ग्रेवी की तरफ। तो चलिए अब हम आती है बारी हमारी सब्ज़ी की। तेल लेना है दो चम्मच भर के, इसमें हम कटी हुई सब्जियां डालेंगे। सारी कटी हुई सब्जियां वो डालनी है जो हमारे टिक्के में डलती हैं, यानी कि पनीर टिक्का में। ये है टमाटर, कैप्सिकम और थोड़ा सा प्याज। शेप भी वही लेना है जो हम टिक्के में यूज़ करते हैं। तेज़ आंच पर इन्हें रोस्ट करना है तब तक जब तक कि इनका जो लुक है वो अच्छे से ब्राउन हो जाए। खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं जब बेसन के साथ आते हैं। ग्रेवी, ये सब्जियां और बेसन मिलके सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं। निकाल लेना है इन्हें बाहर और बाद के लिए रख देना है, यानी बाद में हम इसे यूज़ करेंगे। तेल ले लें एक चौथाई कप। बेसन की वजह से इस सब्ज़ी में तेल अच्छा खासा डलता है, कंजूसी ना करें तेल डालने में। अब यूज़ करना है लहसुन का पेस्ट एक बड़ा वाला चम्मच भर के, हरी मिर्च थोड़ी सी और थोड़ा सा जीरा पाउडर। इन्हें तेल में भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये तीनों चीज़ें मिलके एक और चौथी सीक्रेट चीज़ है, ये चार चीज़ें मिलके जो हमारी सब्ज़ी है उसको बहुत ही गज़ब का अरोमा देने वाली है। चौथी सीक्रेट चीज़ है धनिया। अब धनिया को भी बहुत ही अच्छे से तेल में जला लेना है, यानी इतना नहीं जलाना है, ज़रा सा इसे सौते कर लेना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर।
आधा कप तकरीबन आधा से एक कप टमाटर का प्यूरी डाल देना है। अब टमाटर को तब तक भूनना है जब तक कि ये अच्छे से कुक हो जाए, तला छोड़ दे। इसके बीच में हम इसमें मसाले डाल देंगे ताकि जो मसाले हैं वो भी टमाटर के साथ अच्छे से भून जाएं, अपना अरोमा छोड़ दें। रेड चिलीज, धनिया पाउडर, किचन किंग मसाला और गरम मसाला, ये चार इंपॉर्टेंट मसाले हैं जो आपको इसमें ऐड करने हैं। अच्छे से भून लेना है। जब हमारी सब्ज़ी अच्छे से भून जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे तले हुए प्याज का प्यूरी, यानी कि जो हमारा प्याज होता है दो लंबा लंबा काट के उन्हें फ्राई कर लें, थोड़ा सा पानी डाल के उनका प्यूरी बना लें। ये बॉडी देता है हमारी जो सब्ज़ी है उसको वॉल्यूम देता है बहुत अच्छे से। इसके बाद इसमें डालना है दही के दो चम्मच, मलाई के दो चम्मच, बहुत अच्छे से भून लेना है, घुमा लेना है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे पानी आधा कप भर के और नमक स्वाद अनुसार। नमक डालने के बाद अच्छे से उबाल ला के इसे ढक के रख दें दो मिनट तक ताकि सारे मसाले घुल मिल जाएं, अच्छा सा स्वाद निकल के आए। अब हम इसमें डाल देंगे हमारी बाकी की सब्जियां जो हमने फ्राई करके रखी थी और बेसन। बेसन हो सके तो आप सर्व करने से पहले ही डालें, ये अच्छा खासा तेल और पानी दोनों पी जाता है। बहुत अच्छे से गर्म सब्ज़ी करें, बेसन डालें, उसके बाद ही सर्व करें। सर अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें ऐसी ही आसान और सुंदर रेसिपीज़ के लिए। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, लेकिन लास्ट में इसे कोयले का बघार देना बिल्कुल नहीं भूलें। कोयला एकदम गर्म करके इसके ऊपर घी डालें और ढक के रख दें ताकि इसमें एक अच्छा खासा कोयले का अरोमा आ जाए, तंदूरी अरोमा आ जाए। बाय।